मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक सत्रह साल की लड़की को दिखाया जाता है, जिसका नाम है सोफी, और वो अपना ज्यादातर समय बार में ड्रिंक पीते हुए बिताती थी। कई बार उसके माँ बाप ने उसे सुधारने के लिए सजा भी दी, लेकिन इन सब चीजों का कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन सोफी के सौतेले बाप कार्ल ने घर पर एक पार्टी रखी, जिसमें काफी लोग आए थे और वो सिगरेट पीती हुई अंदर आती है और कार्ल को बुरा भला कहने लगती है। ये देखकर कार्ल उसे दूसरे कमरे में ले आता है और उसको खूब फटकार लगाई। सोफी का एक बॉयफ्रेंड था जिसका नाम बेन है और वो एक दुकान में काम करता है। एक दिन वो और सोफी रोमांस कर रहे थे तो बेन देखता है सोफी के हाथ पर काफी सारे घाव थे और वो पूछता है ये कैसे हुआ। सोफी बताती है कि मेरे फादर मुझे काफी ज्यादा मारते हैं। तभी वहाँ पर कुछ गुंडे आ जाते हैं और बेन को जबरदस्ती पकड़कर और सोफी को नशे का इंजेक्शन देकर बेहोश कर दिया और वो सोफी को लेकर वहाँ से चले गए। असल में ये लोग गुंडे नहीं थे, बल्कि जो लोग नशा करते थे ये उनको सुधारते हैं। शाम को बेन सोफी के पेरेंट्स से मिला तो उसे पता चला कि सोफी एक साल के लिए कैंप में गई है, जहां पर उसकी सारी बुरी आदत दूर करके उसे एक अच्छा इंसान बनाया जाएगा। उधर सोफी की आंख खुलती है तो वो देखती है वो एक कश्ती पर थी जिसमें दो लड़के थे जिन्हें उसकी ही तरह उनके माँ बाप ने कैंप में भेजा था। वो तीनों डॉक्टर नॉर्मन के कैंप में जा रहे थे जो फिजी के एक टापू पर था। और जब वो कश्ती से उतरे तो सिक्योरिटी गार्ड लोगन उन्हें लेने आया। उसने उन तीनों के पैर पर सेंसर वाली बेड़ियां पहना दी ताकि वो यहाँ से भागने की कोशिश करें तो पकड़े जाएं और वो इस आइलैंड से भाग भी नहीं सकते थे क्योंकि इसके चारों तरफ समुद्र था। इसके बाद लोगन ने उनको यहाँ के रूल्स समझाए कि जितना जल्दी वो उन्हें मान लें उतना जल्दी घर जा सकते हैं। फिर उसने उन तीनों को किनारे पर रखी चट्टानों से बांध दिया और पूरी रात वहीं छोड़ दिया। रात को तेज पानी के बहाव से वो डूबने लगे, लेकिन उन्होंने अपने आप को संभाले रखा। अगली सुबह उनकी बीड़ियां खोली गई। डॉक्टर नॉर्मन उनसे मिलने आया। उसने सबका वेलकम करते हुए कहा कि वो उनकी बेकार आदतें सुधार कर उन्हें एक अच्छा इंसान बनाएगा। फिर उसने एक एलिन नाम की लड़की को बुलाया जो दो साल से यहाँ पर थी। एलिन ने सभी को बताया सबसे पहले उन्हें काली टी शर्ट मिलेगी और जैसे जैसे उनमें सुधार होगा फिर पीली टी शर्ट और आखिर में सफेद। फिर कुछ हफ्ते बीत जाते हैं और सोफिया की एक ट्रीना नाम की लड़की से दोस्ती हो गई। दूसरी तरफ बेन सोफिया के लिए काफी परेशान था, इसलिए वो कैंप के बारे में जानकारी ढूंढने लगा और काफी कोशिश करने के बाद भी उसे कुछ भी पता नहीं चला और वो खुद भी ड्रग्स लेने लगा ताकि वो भी उस कैंप तक पहुंच सके। और उसका ये आइडिया काम कर गया क्योंकि जब उसके पेरेंट्स ने उसे ड्रग्स लेते देखा तो उन्होंने उसे भी उस कैंप में भेज दिया। और एक दिन कैंप में ट्रीना ने चिकन चुरा कर खा लिया, लेकिन लोगन ने उसे पकड़ लिया। ट्रीना ने उससे माफी मांगी। लोगन ने कहा माफी एक ही शर्त पर मिल सकती है, इसके लिए उसे लोगन के साथ रात गुजारनी होगी। ये कहकर लोगन उसके करीब आया और ट्रीना चुप रही क्योंकि वो वहाँ से निकलना चाहती थी।
उसी रात समुद्र में तूफान आ गया जिससे सारे बच्चों के टेंट उड़ गए। अगली सुबह ट्रीना को ब्लैक टी शर्ट का लीडर बनाया गया और उसने सभी लड़कियों को फिर से टेंट लगाने का हुक्म दिया। काफी देर तक काम करने के बाद सोफी थक कर बैठ गई, लेकिन ट्रीना उस पर भड़क उठी क्योंकि सोफी की वजह से पूरे ग्रुप को सजा मिल सकती थी। और जब सोफी नहीं मानी तो ट्रीना ने सभी लड़कियों को उसे पीटने का हुक्म दे दिया। बाद में उन सबने सोफी के कपड़े उतार कर एक ठंडे कमरे में बंद कर दिया। फिर अगले दिन डॉक्टर नॉर्मन ने सोफी को बुलाकर दूध और बिस्कुट दिए और उसे उसके गहरे राज खोलने को कहा, लेकिन सोफी ने गुस्से में कहा, ये बेकार से खेल मुझ पर काम नहीं करेंगे। कुछ हफ्ते के बाद इस कैंप में और बच्चे लाए गए और उनके साथ बेन भी था। रात को खाने के समय बेन सोफी के सामने बैठ गया। उसे देखकर सोफी बहुत खुश हुई। उसने खुद को शांत रखा क्योंकि वो जानती थी उन्हें अपनी सच्चाई छुपानी होगी। और बाद में उन्होंने बर्तन धोने के बहाने बात की। सोफी ने उससे पूछा कि वो यहाँ तक कैसे पहुँचा। बेन का अपने लिए प्यार देखकर सोफी की आंखें भर आई। बेन ने उसे भरोसा दिलाया कि वो जल्दी ही यहाँ से भाग निकलेंगे। और जाने से पहले बेन ने अपनी जेब में कांटा छुपा लिया क्योंकि उसके दिमाग में कुछ न कुछ तो चल रहा था, क्योंकि वो कांटे के जरिए अपने पैर में लगी सेंसर वाली पीढ़ियों को निकालना चाहता था। फिर अगली सुबह सभी लड़के समुद्र के किनारे जॉगिंग करने निकले तो बेन ने वहाँ पर एक मछुआरे की बोट देखी। शाम को डॉक्टर नॉर्मन ने सबको इकट्ठा करके ट्रीना को येलो टी शर्ट दिया और कहा उसमें सुधार हो रहा है,
असल में ये सब लोगन की वजह से हुआ था।
क्योंकि उसने ही डॉक्टर नॉर्मन के सामने ट्रीना की तारीफ की थी। लेकिन अब उसके मन में ट्रीना का इस्तेमाल करने की आदत पड़ गई और जैसे जैसे दिन बीते तो बेन ने भागने के लिए कैंप का मुआयना किया। उसने देखा डॉक्टर नॉर्मन अपनी बहन रोंडा के साथ कंट्रोल रूम में बैठा था और जल्द ही उसने कांटे की मदद से अपने पैर में लगे सेंसर को हटाने का तरीका भी सीख लिया। एक दिन जब डॉक्टर नॉर्मन आइलैंड छोड़कर कहीं गया हुआ था तो बेन को सोफी के साथ भागने का एक अच्छा मौका मिल गया और रात में जब सब सो गए तो वो सोफी को उसके टेंट से बाहर ले आया। वो चुपके से डॉक्टर नॉर्मन के ऑफिस में घुस गए जहाँ पर उनके काम का काफी सामान रखा हुआ था और रोंडा भी सो रही थी, इसलिए वो आसानी से वहाँ से निकल गए। बेन ने सोफी की बेड़ियाँ खोली और वो दोनों मछुआरे की कश्ती में बैठकर टापू से भाग गए। दूसरी तरफ डॉक्टर नॉर्मन कैंप के बच्चों के माँ बाप से मिले। जब बेन के फादर ने डॉक्टर को बताया जब बेन की गर्लफ्रेंड उससे दूर हुई तो वो अचानक से ड्रग्स लेने लग गया। ये सुनते ही डॉक्टर नॉर्मन को एहसास हो गया कुछ तो गड़बड़ है, इसलिए उसने तुरंत लोगन को फोन करके बेन और सोफी पर नजर रखने के लिए कहा। लेकिन जब तक वो दोनों वहां से भागकर समुद्र के बीच में पहुंच चुके थे और उनका सामना समुद्र की लहरों से होता है जिससे उनकी कश्ती पलट जाती है, लेकिन वो बचकर किनारे तक पहुंच गए जहां पर उन्हें एक होटल दिखा। वो दोनों होटल में रुक गए और घर जाने के लिए फ्लाइट बुक कर दी। रात को वो दोनों प्यार भरे पल गुजार रहे थे, तभी अचानक लोगन और उसके आदमियों ने उन्हें ढूंढ लिया। लोगन ने बेन को खूब पीटा और दोनों को पकड़कर कैंप ले गया और उन्हें सजा के तौर पर गहरे खड्डों में बंद कर दिया। और जल्द ही डॉक्टर नॉर्मन वापस लौट आया और उसने ऐलान किया इन्होंने भागने की कोशिश की है, इसलिए बाकी सबको भी सजा मिलेगी। उसने कहा अगले तीन महीने तक किसी को भी नाश्ता नहीं मिलेगा और ना ही किसी को आराम करने के लिए इजाजत मिलेगी। दिन बीतते रहे लेकिन बेन और सोफी उसी खड्डे में थे दो हफ्तों के बाद उन्हें उस खड्डे से बाहर निकाला गया और डॉक्टर नॉर्मन ने बेन से बात की। उसने कहा, तुमने यहाँ आकर सोफी के सुधार पर पानी फेर दिया, इसलिए डॉक्टर नॉर्मन ने उसे कुछ दिनों में वापस भेजने का फैसला किया और इस बार बेन ने कोई गड़बड़ की तो वो यहाँ पर सोफी की जिंदगी को नर्क बना देगा। इसके बाद बेन सोफी से दूर रहने लगा और सोफी ने उससे पूछा और बेन ने बताया यहाँ से निकलने का एक ही रास्ता है, सोफी को ये प्रोग्राम पूरा करना होगा। जब बेन ने बताया जल्द ही वो यहाँ से चला जाएगा तो सोफी रोने लगी। अब तक लोगन ने ट्रीना की मजबूरी का बहुत फायदा उठा लिया था और एक रात उसने ट्रीना के कपड़े फाड़ डाले। फिर सोफी ने ट्रीना को पूरी तरह रोते हुए देखा तो उसने ट्रीना को संभाला। अगली सुबह सभी लड़कों को समुद्र में तैरने का टास्क मिला, लेकिन डेनियल नाम के एक लड़के ने जिसको तैरना नहीं आता था, लोगन ने उसे जबरदस्ती समुद्र में भेज दिया। जैसे ही डेनियल गहरे पानी में उतरा तो वो डूबने लगा। ये देखकर बेन ने उसकी मदद करने की कोशिश करी, लेकिन लोगन ने उसे रोक लिया और डेनियल डूबकर मर गया और उसकी लाश लहरों के साथ किनारे तक आ गई। तब बेन ने तुरंत उसे सीपीआर देने की कोशिश करी, लेकिन देर हो चुकी थी। डेन गुस्से में हो गया और कहने लगा, डेनियल की मौत का जिम्मेदार लोगन है। जल्द ही डेनियल की लाश कैंप पर आ गई और इस बात पर डॉक्टर नॉर्मन को बहुत गुस्सा आया। उसने लोगन को जिम्मेदार ठहराकर नौकरी से निकाल दिया और शाम को उसने एक मीटिंग बुलाई। कैंप के कानून सबके लिए बराबर हैं, इसलिए लोगन को सबके सामने अपने गुनाह कबूल करने होंगे। सब लोगन को कातिल कहने लगे, लेकिन लोगन नहीं माना और ट्रीना ने सामने आकर पूछा कि उसने कितनी लड़कियों के साथ आखिर जबरदस्ती की है। ये सुनकर कई और लड़कियां आगे आ गईं और पता चला लोगन ने उन सबके साथ गलत काम किया था। सबने उसको खूब मारा। तभी बेन ने सबको बताया, डॉक्टर नॉर्मन के कैंप में ये पहली मौत नहीं है। बेन ने कहा, यहाँ के कानून बच्चों पर अत्याचार करने के लिए बने हैं, ना कि उनको सुधारने के लिए। उसने सबको विश्वास दिलाया, बल्कि ये कोई प्रोग्राम नहीं, जेल है, हमें इसे पूरी तरह दवा कर देना चाहिए। उसकी बातें सुनकर सभी भड़क उठे और उन्होंने पूरे कैंप में आग लगा दी और रोंडा ने भी अपने भाई का साथ छोड़ दिया। इसी बीच लोगन ने गाड़ी में भागने की कोशिश करी, लेकिन बच्चों ने उसकी गाड़ी आग लगी हुई झोपड़ी में धकेल दी और लोगन वहीं जलकर राख हो गया। तभी डॉक्टर नॉर्मन ने उन्हें अपनी बंदूक से डराने की कोशिश करी, लेकिन रोंडा ने पहले ही बंदूक से गोली निकाल दी थी और सबने डॉक्टर नॉर्मन को पकड़कर खड्डे में बंद कर दिया और पुलिस को खबर कर दी ताकि उसे जल्द से जल्द जेल हो जाए। इसके बाद वो सब समुद्र में तैरकर आगे बढ़ गए क्योंकि अब वो आजाद हो गए थे। और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।